नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा शीतकालीन सत्र से बीजेपी के तीन विधायक सस्पेंड। Jharkhand विधानसभा के शीत सत्र के तीसरे दिन विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने बेल में हंगामा कर रहे भाजपा के तीन विधायकों को निलंबित कर दिया। इनमें भाजपा के मुख्य सचेतक बिरंची नारायण, सचेतक जयप्रकाश भाई पटेल और विधायक भानु प्रताप शाही शामिल हैं। तीनों विधायकों को शीत सत्र की विशेष अवधि तक के लिए निलंबित किया गया। उन्हें बेवजह हंगामा करने और बार बार बेल में आकर सदन की कार्यवाही बाधित करने के आरोप में निलंबित किया गया। निलंबन के बाद बिरंची नारायण व भानु प्रताप शाही सदन में लेट गए। उसके बाद मार्शल ने उन्हें उठाकर सदन से बाहर किया। इधर भोजनावकाश के बाद विपक्ष के बहिष्कार के बीच वित्त वर्ष 2023-24 के लिए आठ हज़ार एक सौ ग्यारह पॉइंट सात सात करोड़ का द्वितीय अनुपूरक बजट पास हुआ। इससे पहले सदन की कार्रवाई शुरू होते ही सत्ता पक्ष की ओर से प्रदीप यादव ने संसद में बानवे सांसदों के निलंबन पर निंदा प्रस्ताव लाने की बात कही, जिस पर विपक्ष ने आपत्ति जताई। नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने कहा है कि जब कांग्रेस सांसद धीरज साहू का मामला इस सदन में नहीं उठा सकता तो संसद की कार्रवाई पर निंदा प्रस्ताव कैसे लाया जा सकता है। Jharkhand में फिर कोरोना का खतरा, अलर्ट जारी। केरल में कोरोना के मामले में हो रही वृद्धि के बाद Jharkhand सरकार भी अलर्ट हो गई है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक सह स्वास्थ्य विभाग के विशेष सचिव आलोक त्रिवेदी ने सभी उपायुक्तों को दिशा निर्देश जारी कर अलर्ट किया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा सोमवार को जारी निर्देश का हवाला देते हुए अभियान निदेशक ने सभी उपायुक्तों को कोविड को लेकर कई निर्देश दिए। इनमें सक्रिय निगरानी, निवारक उपाय, श्वसन संबंधी मामले की पर्याप्त जांच व अस्पतालों में तैयारी सुनिश्चित करने की हिदायत शामिल है। उन्होंने कहा है कि कोरोना का प्रसार जारी है, कोविड में हो रही वृद्धि के मद्देनजर गहन निगरानी की जरूरत है। इसके लिए उन्होंने जिला से लेकर प्रखंड तक में मामलों के रुझान की निगरानी करने और किसी भी उभरते सार्वजनिक स्वास्थ्य खतरे पर तुरंत रिस्पॉन्स करने का निर्देश दिया है। Jharkhand में शीतलहर से बढ़ी ठिठुरन। राजधानी रांची में ठंड का प्रकोप बहुत अधिक बढ़ गया है। उत्तर पश्चिम दिशा से आ रही हवा Jharkhand में ठिठुरन बढ़ा रही है। मंगलवार को राजधानी रांची के कांके इलाके में सबसे अधिक ठंड रही। रांची के कांके इलाके में अधिकतम तापमान उन्नीस डिग्री सेल्सियस और रांची के शहरी इलाकों में इक्कीस पॉइंट जीरो दो डिग्री सेल्सियस रहा। इसके अलावा Jharkhand के उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र के जिले में भी अत्यधिक ठंड रही। इस संबंध में मौसम विभाग के निदेशक अभिषेक कुमार ने बताया है कि उत्तर पश्चिमी इलाके से जो हवा आ रही है उसकी वजह से रांची में ठंड बढ़ रही है। उन्होंने बताया है कि हिमालय से उठने वाली हवा पलामू और गढ़वा क्षेत्र से होते हुए Jharkhand में प्रवेश कर रही है। पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार और लोहरदगा में भी लोगों को अत्यधिक ठंड से जूझना पड़ रहा है। मौसम विभाग के निदेशक ने बताया है कि उन्नीस से पच्चीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक राज्य के पश्चिमी भागों में शीतलहर चलने और कनकनी बढ़ने की संभावना है।
भाजपा के प्रतिनिधिमंडल ने राज्यपाल से की मुलाकात। पांचवी विधानसभा के आखिरी शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन तीन विधायकों के निलंबन मामले को लेकर भाजपा के सभी विधायक राजभवन पहुंचे। मंगलवार को सत्र के दौरान विधानसभा अध्यक्ष के द्वारा विधायक बिरंची नारायण, विधायक भानु प्रताप शाही और विधायक जयप्रकाश भाई पटेल को निलंबन किए जाने को लेकर भाजपा विधायकों ने खूब विरोध जताया। भाजपा विधायकों के निलंबन के बाद देर शाम बाबूलाल मरांडी और अमर बावरी के नेतृत्व में बीजेपी के कई विधायक राजभवन पहुंचे। लगभग एक घंटे तक राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से मुलाकात के बाद राजभवन से बाहर निकले भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि राज्य में जिस तरह से विधि व्यवस्था चरमरा गई है, उन सभी मुद्दों को लेकर राज्यपाल को अवगत कराया गया। उन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर निशाना साधते हुए कहा है कि उनके द्वारा जिस तरह से कानून को ठेंगा दिखाया जा रहा है, ऐसे में राज्य के अपराधियों और असामाजिक तत्वों का मनोबल और ऊंचा होगा। विधानसभा का घेराव करने पहुंचे पारा शिक्षकों को प्रशासन ने रोका। राज्य में काम कर रहे बासठ हजार पारा शिक्षक अपनी विभिन्न मांगों को लेकर सरकार के समक्ष विरोध जता रहे हैं। इसी को लेकर मंगलवार को राज्य भर के सभी पारा शिक्षक संगठन एकजुट होकर विधानसभा का घेराव करने पहुंचे। विधानसभा के पास प्रदर्शन स्थल कुट्टे मैदान में लगभग हजारों की संख्या में राज्य भर से पारा शिक्षक पहुंचे और विधानसभा घेराव करने की तैयारी में जुटे। पारा शिक्षकों की बढ़ती संख्या को देखते हुए सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। रांची के धुरवा थाना इलाके के डीएसपी राजा कुमार मिश्रा के नेतृत्व में पुलिस बलों की विशेष तैनाती की गई थी। पारा शिक्षकों की मांगों को देखते हुए उनके समर्थन में विधायक विनोद सिंह और अमित यादव पहुंचे। पारा शिक्षकों के विरोध प्रदर्शन का समर्थन करते हुए विधायक विनोद सिंह ने कहा है कि जो भी मांगे हैं उनके लिए सदन में आवाज़ उठाई जाएगी। 18 से उन्नीस हजार रुपये प्रति माह के वेतन पर काम कर रहे पारा शिक्षकों की मांग जायज है। दुष्कर्म और पोक्सो एक्ट केस की हर दो माह में समीक्षा करेगी सीआईडी। सीआईडी राज्य के विभिन्न जिलों में रेप और पोक्सो एक्ट के तहत दर्ज केस की समीक्षा अब हर दो माह में करेगी। पुलिस मुख्यालय के स्तर पर भी इसकी समीक्षा हर तीन माह में की जाएगी। डीजीपी ने सीआईडी और पुलिस मुख्यालय के अधिकारियों के लिए इससे संबंधित निर्देश जारी कर दिया है। यह समीक्षा इसलिए होगी ताकि पुलिस मुख्यालय के अधिकारी यह जान सके कि दो माह के अंदर केस में अनुसंधान पूरा कर अदालत में फाइल रिपोर्ट सौंपी गई है या नहीं। पुलिस मुख्यालय यह भी समीक्षा करेगा कि विभिन्न जिलों और रेल थाना द्वारा रेप के कितने केस में दो माह के अंदर चार्जशीट हुई और कितने केस में दो माह के बाद, इस बात की समीक्षा जल्द ही पुलिस मुख्यालय एडीजी अभियान के नेतृत्व में की जाएगी। ड्राइविंग लाइसेंस बनाने के शुल्क में भारी कटौती। Jharkhand में ड्राइविंग लाइसेंस बनाने का शुल्क कम कर दिया गया है। इस संबंध में परिवहन विभाग से आदेश जारी कर दिया गया है। ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अब इक्कीस सौ तिरानवे रुपये नहीं बल्कि पंद्रह सौ तिरानवे रुपये ही देने होंगे, यानी छः सौ रुपये की कमी की गई है। लाइट मोटर व्हीकल और मोटरसाइकिल के लिए प्रस्ताव शुल्क जारी कर दिया गया है।
लर्निंग लाइसेंस और ड्राइविंग लाइसेंस दोनों के शुल्क में कम किया गया है। इसके बाद लाइसेंस बनाने वालों की संख्या में भी बढ़ोतरी हो गई है। मालूम हो कि अगस्त 2021 में बढ़ा हुआ शुल्क लागू किया गया था। Jharkhand में आज से एक से आठवीं तक की परीक्षा। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के तत्वावधान में सभी कोटि के सरकारी स्कूलों में पहली से आठवीं कक्षा तक के अर्धवार्षिक परीक्षा 20 से 23 दिसंबर तक होगी। परीक्षा का आयोजन दो पाली में होगा। एक पॉइंट पाँच जीरो लाख से ज़्यादा छात्र छात्राएँ परीक्षा में शामिल होंगे। वहीं प्रथम पाली की परीक्षा सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक, जबकि द्वितीय पाली की परीक्षा साढ़े बारह से लेकर अढ़ाई बजे तक होगी। पहली कक्षा की परीक्षा मौखिक होगी, जबकि दूसरी से आठवीं कक्षा तक में वस्तुनिष्ठ, लघु उत्तरीय एवं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। Jharkhand विधानसभा के समक्ष वित्त रहित 1250 शिक्षण संस्थानों के शिक्षकों व कर्मियों का धरना। Jharkhand में संचालित 1250 वित्त रहित inter college, high school, Sanskrit school व मदरसा के शिक्षक कर्मियों ने मंगलवार को Jharkhand विधानसभा के समक्ष धरना प्रदर्शन किया। राज्य कर्मी का दर्जा देने, महंगाई को देखते हुए अनुदान की राशि चौगुना करने, वित्तीय वर्ष 2020-21 के बचे हुए स्कूल कॉलेजों को अनुदान की राशि अविलंब निर्गत करने, सेवानिवृत्त की आयु छत्तीसगढ़ की तर्ज पर बासठ वर्ष करने की मांग को लेकर Jharkhand वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा के तत्वावधान में महाधरना दिया गया। वहीं धरना में संस्कृत शिक्षक पीला वस्त्र पहनकर आए हुए थे, जबकि मदरसा शिक्षक टोपी पहने हुए थे। राज्य के विभिन्न जिला में आए हजारों वित्त रहित शिक्षक व कर्मी महाधरना में शामिल हुए। पश्चिमी सिंहभूम से दो आईडी बम बरामद। Jharkhand पुलिस ने एक बार फिर नक्सलियों की साजिश नाकाम कर दिया है। पश्चिमी सिंहभूम जिले में सुरक्षा बलों ने नक्सल ऑपरेशन के दौरान दो आईडी बम बरामद किए हैं। पुलिस को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से ये आईडी लगाए गए थे। जिला पुलिस व सुरक्षा बलों द्वारा नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे संयुक्त अभियान के दौरान मंगलवार को टोटो थाना अंतर्गत पाटा तोरब एवं चिड़ियाबेड़ा गांव के बीच जंगली और पहाड़ी क्षेत्रों में सुरक्षा बलों को टारगेट करने के उद्देश्य से नक्सलियों द्वारा पूर्व में लगाए गए 10 केजी व 5 केजी के दो आईडी बम बरामद किए गए हैं। क्वालिटी एजुकेशन के लिए 5000 उत्कृष्ट विद्यालयों का होगा शुभारंभ। Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि Jharkhand में 5000 उत्कृष्ट विद्यालय शुरू करने की योजना है। फिलहाल राज्य में 80 उत्कृष्ट विद्यालय का शुभारंभ कर दिया गया है। Jharkhand की 80 प्रतिशत आबादी गाँव में बसती है। सरकार गठन से पूर्व कहा था, हमारी सरकार का संचालन गांव और पंचायत से होगा। राज्यवासियों को सरकार की योजनाओं का लाभ देने के लिए यहां के लोगों को प्रखंड कार्यालय और जिला मुख्यालय नहीं बुलाएगी, बल्कि आपकी सरकार खुद आपके द्वार आकर आपकी समस्याओं का समाधान करेगी। इसी उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए हमारी सरकार तीसरी बार आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन गांव और पंचायत में कर रही है। आयोजित शिविर के माध्यम से लोगों की समस्याओं का समाधान और उन्हें योजनाओं का लाभ मिल रहा है।
Jharkhand सरकार पर पोषण घोटाले का आरोप। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन विपक्ष ने राज्य सरकार पर पोशाक घोटाला का आरोप लगाया है। यह आरोप हजारीबाग जिला शिक्षा विभाग पर लगा है। विधायक स्कूल में दिए गए स्वेटर और कपड़ों को लेकर विधानसभा पहुँचे और सरकार से सवाल किया है। विधायक मनीष जायसवाल ने कहा है कि रूल के हिसाब से डीपीटी से पैसा भेजना है, लेकिन सरकार में पैठ रखने वाले लोगों को बिना टेंडर के स्वेटर वितरण करने का जिम्मा दे दिया गया। जिसने इसे वितरण किया उसने थर्ड क्लास का कपड़ा दिया है। किसी को फटा हुआ तो किसी को बड़ा स्वेटर वितरण किया गया। इस मामले में सरकार में बैठे बड़े लोग तक कमीशन पहुंचा है। उन्होंने सरकार से मांग की है कि इस पर जांच कर कार्रवाई करे। Jharkhand के पारा शिक्षकों को सरकार परमानेंट नहीं करेगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने स्पष्ट रूप से कहा है कि वर्तमान परिस्थिति में पारा शिक्षकों का स्थायीकरण संभव नहीं है। इसके अस्थायीकरण के मामले को Jharkhand उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय ने भी खारिज कर दिया है। विभाग ने भवनाथपुर के भाजपा विधायक भानु प्रताप शाही के अल्पसूचित प्रश्न के जवाब में भी इसे स्पष्ट किया है। विभाग ने पारा शिक्षकों को वेतनमान देने में कठिनाइयों को स्पष्ट करते हुए कहा है कि इनका चयन संबंधी विद्यालय की ग्राम शिक्षा समिति द्वारा आरक्षण के प्राविधान के बिना किया गया। वेतनमान लागू करने के लिए पद सृजन आवश्यक है। पद सृजन के लिए रोस्टर का अनुपालन आवश्यक है। इंडिया की बैठक में जेएमएम ने आठ सीटों पर ठोकी दावेदारी। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर राज्य में इंडिया के घटक दलों के बीच सीटों के बंटवारे पर इसी माह सहमति बन जाएगी। नई दिल्ली में मंगलवार को हुई बैठक में इसके लिए 31 दिसंबर की डेडलाइन तय की गई है। इस पर बैठकों का दौर भी तेज होगा। वहीं मंगलवार की बैठक में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने मजबूती से अपना पक्ष रखते हुए कहा है कि जिस प्रांत में जो क्षेत्रीय दल मजबूत है, वहां उसको पूरी तरह जिम्मा दिया जाए। राज्य में मोर्चा इंडिया की अगुवाई कर रहा है, ऐसे में उसे सीटों के बंटवारे में ज़्यादा महत्व दिए जाने की पूरी संभावना है। उल्लेखनीय है कि झामुमो ने आठ सीटों पर दावेदारी की है। झामुमो का फोकस वैसे प्रत्याशियों पर है जो सीटें जीता सके। बहुमत से अनुपूरक बजट पारित, राज्य सरकार का बढ़ा है इनकम। मुख्य विपक्षी दल भाजपा की गैर मौजूदगी में चर्चा के बाद बहुमत से इक्यासी सौ ग्यारह पॉइंट सात सात करोड़ का द्वितीय अनुपूरक बजट पारित हो गया। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने चर्चा में शामिल सभी दस विधायकों के प्रति आभार जताते हुए कहा है कि Jharkhand ने अच्छे वित्तीय प्रावधान का उदाहरण पेश किया है। इसी का नतीजा है कि जीएसडीपी की तुलना में तीन प्रतिशत तक ऋण लेने की क्षमता के बावजूद राज्य ने सिर्फ एक पॉइंट दो पाँच प्रतिशत ऋण लिया है। हमारा इनकम बढ़ा है। धन्यवाद।